हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। मेरा नाम नासिर है और आप देख रहे हैं AB Tech vlog. दोस्तों आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि flipkart पे जो बेस्ट डील थी Big billion days पे, जिसमें 54,000 का LG G8x 19,990 में मिल रहा था, तो वो फर्स्ट सेल में ही मैंने बुक कर लिया और आज मुझे डिलीवर हो गया है। तो आज इस video में इसकी unboxing करेंगे और देखते हैं बॉक्स में क्या क्या मिलता है। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं।
तो ये रहा flipkart का पैकेट और बैक साइड में यहाँ पर देखें तो यहाँ पर उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे लिखा हुआ है, जो कि किलर डील थी flipkart की। तो चलिए इसे कट करते हैं और इसमें से बॉक्स को निकालते हैं। तो ये रहा LG G8x का बॉक्स और यहाँ पर डुअल स्क्रीन लिखा हुआ है। इसमें दो बॉक्स आपको मिलेंगे, तो ये एक बंडल पैक करके दिया गया है और यहाँ पर आप एम आर पी देख सकते हैं, सेवेंटी थाउजेंड लिखा हुआ है, बट ये fifty four thousand nine hundred का flipkart पे बिक रहा था। तो अब दोनों ही बॉक्स को निकालते हैं बाहर। एक बॉक्स में आपको फ्लिप कवर मिलेगा जिसमें अलग से एक डिस्प्ले लगा होगा और दूसरे बॉक्स में फ़ोन रखा हुआ है। तो इसे साइड में रख देते हैं। इसमें सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B का स्टोरेज मिल जाता है और यहाँ पर स्टिकर एक लगा हुआ है, फेस्टिव स्पेशल लिमिटेड एडिशन, मतलब जो सेल चल रही है उसका खास ये बॉक्स पैक किया गया है, तो उसका स्टिकर लगा हुआ है। और ये है फ्लिप कवर का बॉक्स जिसमें आपको डुअल डिस्प्ले मिल जाती है। तो अब सील को ब्रेक करते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉपर सील लगी हुई है, ऐसा नहीं है कि सील ओपन है। कुछ लोगों को डर रहता है कि इतने सस्ते में ये फ़ोन दे रहा है, तो ऐसा तो नहीं है कि पुराना फ़ोन है, तो भाई ऐसा नहीं है, बिल्कुल ट्रस्टेड वेबसाइट है flipkart. और खोलेंगे यहाँ पर तो आपको कार्बन फाइबर का एक क्लॉथ मिल जाएगा, जैसा कि LG के सभी बॉक्स में रहता है, सभी फ़ोन में रहता है। और यहाँ पर ये फ़ोन है LG G8x, जो कि ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है और काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। तो इसे फ़िलहाल साइड में रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या-क्या मिलता है। तो इसे हटा देते हैं और यहाँ पर एक और एनवलप मिलता है, तो इसे भी बाहर निकाल लेते हैं और इसको ओपन करके देख लेते हैं कि इसमें क्या है। तो इसमें कुछ यूज़र मैनुअल है और यहाँ पर आपको सिम इजेक्टर टूल भी मिल जाता है और वारंटी कार्ड मिल जाता है। तो ये भी काफ़ी अच्छे से पैकिंग करके दिया हुआ है। और ये फाइनली एक केस मिल जाता है जो कि सिलिकॉन टीपीयू केस है, जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो इसे भी साइड में रख लेते हैं। यहाँ पर एक केबल मिल जाती है U S B A to type C, जिसकी मदद से आप फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं, बट यहाँ पर कोई भी अडेप्टर नहीं मिलता है। तो इसका भी क्रेडिट एप्पल को जाता है। एप्पल एक लाख से ऊपर वाले फ़ोन में भी आपको एडाप्टर नहीं दे रहा है, तो बीस हज़ार के फ़ोन में अगर आपको एडाप्टर नहीं मिलता है तो कोई कंप्लेन की बात नहीं है। उसके साथ ही यहाँ पर आपको ईयरफोन भी मिल जाता है बॉक्स में और कुछ एक्स्ट्रा टिप्स मिल जाती है जो अपने कान के हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। तो जो एयरफोन की क्वालिटी है वो काफ़ी प्रीमियम है, LG की ब्रांडिंग का एयरफोन है और इसका साउंड काफ़ी लाजवाब होता है। इससे पहले मैंने LG V forty में इसी एयरफोन को यूज़ किया है और वाकई में काफ़ी लाजवाब है। तो इसे भी साइड में रख देते हैं और देखते हैं कि दूसरे वाले बॉक्स में क्या मिलता है। तो ये रहा फ्लिप कवर का बॉक्स और यहाँ पर भी आपको प्रॉपर सील मिलती है, तो इसे भी ब्रेक कर लेते हैं।
जो फ्लिप कवर मिलता है वो मिरर फिनिश के साथ आता है, तो काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। और यहाँ पर भी अंदर आपको एक कनेक्टर मिल जाता है जिसकी मदद से आप मैग्नेटिक चार्ज कर सकते हैं। जैसे आप कवर में डुअल स्क्रीन वाला मोड में लगाएंगे तो आपका फ़ोन चार्ज नहीं हो पाएगा टाइप सी वाले केबल से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मैग्नेट है वो काफ़ी पावरफुल है, दूर से ही कनेक्ट हो जाता है। तो जब डुअल स्क्रीन वाले मोड में आप यूज़ करेंगे तो आप इसी से चार्ज कर सकते हैं। उसके साथ इसकी क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, लेदरी फिनिश दी गई है और फ्रंट में मिरर फिनिश दी गई है। तो अब चलते हैं फ़ोन की तरफ और फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पर आपको 6.4 इंचेस की ओलेड डिस्प्ले मिल जाती है। फ्रंट साइड में आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है और ऊपर स्पीकर मिल जाता है। उसके साथ राइट साइड की बात करें तो यहाँ पर पावर अनलॉक की मिल जाती है। ऊपर साइड की बात करें तो ऊपर में आपको सिम स्लॉट मिल जाता है जिसमें एक सिम और एक मेमोरी कार्ड आप लगा सकते हैं, मतलब हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है। लेफ्ट साइड में आपको पावर अनलॉक की मिल जाती है और उसके नीचे ही गूगल असिस्टेंट की भी की मिल जाती है। बॉटम की बात करें तो सबसे पहले three point five M M jack मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। माइक मिल जाती है और टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। उसके साथ ही यहाँ पर स्पीकर वेंट मिल जाता है। बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर डुअल कैमरे का सेटअप मिलता है। जो मेन सेंसर है वो 12 मेगापिक्सल का, उसके साथ 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल वाला लेंस मिलता है और यहाँ पर डुअल एलईडी फ्लैश मिल जाती है। यहाँ पर जी एट एक्स थिंक्यू लिखा हुआ है और नीचे साइड में LG की ब्रांडिंग दी गई है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ये फ़ोन काफ़ी प्रीमियम दिखता है, ग्लास बॉडी मिल जाती है और जो साइड्स है वो एल्यूमिनियम्स के हैं, तो लुकिंग वाइज काफ़ी प्रीमियम डिवाइस लगता है। उसके साथ इसमें आई पी सिक्सटी एट की रेटिंग भी मिल जाती है, मतलब ये phone water and dust resistant है। तो यहाँ पर मैंने फ़ोन को सेटअप कर लिया है और फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसका सेट कर दिया है। इसमें आपको कोई भी फेस अनलॉक नहीं मिलता है, तो फिंगरप्रिंट स्कैनर की मदद से ही आप फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं और इसका फिंगरप्रिंट काफ़ी फास्ट है। उसके साथ इसमें जो डिस्प्ले मिलता है वो ओलेड डिस्प्ले है, तो कलर वगैरह काफ़ी पंची आते हैं और काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले है। तो अब चलते हैं सेटिंग में और देख लेते हैं कि कौन से सॉफ्टवेयर पे ये रन कर रहा है। जब इसे मैंने ऑन किया था तो एक ओ टी अपडेट आया था जिसे मैंने अपडेट कर लिया है। तो चलते हैं सेटिंग में और यहाँ पर अबाउट फ़ोन में जाते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये एंड्रॉयड 10 पे रन कर रहा है। उसके बाद सिक्योरिटी पैच अपडेट की बात करें तो यहाँ पर सितंबर का सिक्योरिटी पैच अपडेट मिल जाता है। फ़ोन में वन ट्वेंटी एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है, तो एक बार उसे भी चेक कर लेते हैं कि वन ट्वेंटी एट जी बी में से कितना जी बी फ्री स्पेस मिलता है। तो चलते हैं स्टोरेज में और यहाँ पर है स्टोरेज। तो यहाँ पर देख सकते हैं वन ज़ीरो फोर जी बी आपको फ्री स्पेस मिल जाता है। तो फ़ोन को इसके फ्लिप कवर में लगाते हैं और देखते हैं दूसरी वाली स्क्रीन किस तरह काम करती है। तो इसे लगाने के लिए आपको पहले नीचे से अच्छे से फिट करना होगा, उसके बाद ऊपर से प्रेस करना है और ये आसानी से फिट हो जाता है। फ़ोन को दूसरी स्क्रीन से कनेक्ट करते ही यहाँ पर एक पॉपअप आ जाता है और टच करेंगे तो यहाँ पर टर्न ऑन डुअल स्क्रीन। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोनों स्क्रीन ऑन हो गई है और काफ़ी अमेजिंग लुक लग रहा है इसका। जो दूसरा डिस्प्ले है वो भी 6.4 इंचेस का ओलेड डिस्प्ले है, मतलब दोनों सेम टू सेम डिस्प्ले हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं लेफ्ट साइड में मैंने यूट्यूब ऑन किया है और राइट साइड में मैं कोई भी एप्लीकेशन को ओपन कर सकता हूँ, तो मल्टीटास्किंग काफ़ी ईजी हो जाती है इसमें। उसके साथ ही इसे जब फोल्ड करेंगे तो आपको एक और डिस्प्ले मिल जाती है जो कि मोनोक्रोम है और यहाँ पर आपको डेट, टाइम और कुछ नोटिफिकेशन वगैरह शो करेगी।
तो ये भी काफ़ी सही चीज़ है। मतलब इस फ़ोन में आपको तीन डिस्प्ले आपको मिल जाता है, जो दो बड़ा डिस्प्ले और एक छोटा डिस्प्ले दिया गया नोटिफिकेशन वगैरह के लिए। तो अब इसके कैमरे को भी थोड़ा चेक कर लेते हैं और एक दो फ़ोटो क्लिक करके देखते हैं कि कैसी क्वालिटी आती है। जबकि बताने की ज़रूरत नहीं है, LG के कैमरे बेस्ट होते हैं और काफ़ी अच्छी क्वालिटी के इमेज कैप्चर करते हैं ये। तो यहाँ पर मैंने एक फ़ोटो क्लिक किया और आपको फ़ोटो देखने के लिए बगल वाली स्क्रीन में दिख जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है और देख सकते हैं पिक्चर की क्वालिटी काफ़ी अमेजिंग आई है और डिटेल काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पर एक अल्ट्रा वाइड एंगल वाले लेंस से भी फ़ोटो क्लिक कर लेते हैं और देख सकते हैं कितना ज़्यादा एरिया को कवर कर लिया है अल्ट्रा वाइड एंगल वाले लेंस से। तो इसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। थर्टीन मेगापिक्सल का आपको लेंस मिलता है, बट पिक्चर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो LG नंबर के साथ नहीं खेलता है, जैसे sixty four forty eight. L G का कैमरा ट्वेल्व मेगापिक्सल का रहता है, थर्टीन मेगापिक्सल का रहता है, बट बेस्ट क्वालिटी आती है। सेल्फी भी आप देख सकते हैं, इसमें सेल्फी थर्टी टू मेगापिक्सल की दी गई है और काफ़ी अच्छी शार्प क्वालिटी आई है पिक्चर की। तो कैमरे के मामले में ये फ़ोन काफ़ी ज़बरदस्त है। उसके साथ बिल्ड क्वालिटी की बात करें या डिस्प्ले की बात करें, सभी मामले में ये फ़ोन फ्लैगशिप लेवल का है। तो बस यही थी unboxing और first impression मेरा। first impression में तो काफ़ी ज़बरदस्त ये डिवाइस लगा। बाकी आगे मैं इस पर काफ़ी सारी वीडियो बनाने वाला हूँ और जल्दी इसका फुल रिव्यू मैं करूँगा और इसी चैनल पे अपलोड करूँगा। उसके साथ ही LG V40 के साथ इसका कैमरा कंपैरिजन टेस्ट भी करूँगा कि कौन से फ़ोन में ज़्यादा अच्छा कैमरा मिलता है। तो बस इस video में इतना ही। अगर video पसंद आए तो ज़रूर से लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि ऐसी वीडियो आप लोगों को मिलती रहे आगे भी। Thank you for watching.